भाई दूच भाई और बहन का पवित्र त्योहार माना गया है और ये त्योहार पूर्ण हर्शोल लास के साथ दिपावली के दो दिन बाद मनाया जाता है कार्तिक मास की धुतिया तिथी को ये त्योहार मनाया जाता है और इसको यम धुतिया के नाम से भी जाना जाता है इस दिना विवाहिता बहने अपने भाईयों को तिलक करती है और उनको नारियल, गोला, भेट देती है विवाहित बहनों के घर भाई जाते है और बहने अपने भाई को भोजन खिलाती है उन्हें दिलक लगाती है और भाई भी अपनी बहनों को उपहार रूप में कुछ ना कुछ अवश्य देते हैं इस त्योहार की शुरुवात कब से हुई और किसके द्वारा इस त्योहार को पहले मनाया गया इसके विशे में कहीं कथाएं प्रचलित हैं आईए उन्हें से कुछ कथाएं आप सभी भक्तों को सुनाते हैं क्यूं भाई दूज का हम सारे त्योहार मनाते हैं आओ भाई दूज की तुमको कथा सुनाते हैं क्यूं भाई दूज का हम सारे त्योहार मनाते हैं आओ भाई दूज की तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई देहन का ये त्योहार इसे मनाता सब संसार भाई देहन का ये त्योहार इसे मनाता सब संसार कार्द कमास में शुक्ल पक्ष की त्यात थियाएं भाई दूज का प्यारा उच सब सारी दुनिया मनाएं भाई बहन का बड़ा ही सुन्दन पावन ये त्योहार अपनी बहन को भाई देता है इस दिन उपहार बहना भाई के बस तक बंटी का लगाती हैं और भाई के हाथ में वो अलावा बांधती हैं भाई के लंबी आयों की काम न मांगती हैं बहन अपने भाई पर प्यार लुटाती हैं भाई भी अपनी बहनों पर प्यार लुटाते हैं हाँ प्यार लुटाते हैं आओ भाई दूज के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बेहन का ये क्यों हाद इसे बनाता सब संसार बाई देहनिता ये त्योहाद इसे बनाता सब संसाद कब से इसकी शुरूवत है आओ तुमें बताए कई कथाए है इसकी उनमें से कुछ तुम्हे सुनाई सूर्यदेव की पतनी संग्या की थी दो संता यम राज था नाम एक का दूजी का यमुनाना कई बार यमुनाने यम को अपने धर पे बुलाया द्यस्तता के कारण लेकिन वो कभी ना जा पाया एक दिन बैठे बैठे भाई यम के मन में आया अपनी बहन के घर जाने का उसने विचार बनाया भाई यम अपनी बहना के घर पर जाते हैं हाँ घर पर जाते हैं आओ भाई दूजी के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये त्यों हाग इसी मनाता सब संसार नर्क के सब जीवों को जाने से पहले मुक्त किया उसके बाद अचानक अपनी बेहन के घर पहुचा देख के यम भाई को यम न बहुत ही हरशाई अपने प्यारे भाई पे उसने बहुत ही प्रीत लुटाई बेहन ने अपने यम भाई का खूब किया सतका तरह तरह के बना के उसको खिलाए तब आहाई खाना खिला के भाई के बाधे ठीका लगाया था उसके बाद में भाई के हाथ में गोला थमाया था यम भाई अपनी बहना पर प्यार लुटाते हैं हाँ प्यार लुटाते हैं आओ भाई दूझे कि तुमको कथा सुनाते हैं, हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये क्यों हाल, इसे मनाता सब संसार भाई बहन का ये क्यों हाल, इसे मनाता सब संसार पैसन हुआ यम भाई अपनी बहना से बोला जो भी चाहो वर मांगो मुझे से प्यारी बहना यम ना बोली भाई यदि तुम मुझे कुछ देना चाहो प्रतिवर्श इस दिन मेरे घर में तुम दरूर आओ इस दिन कोई भाई अपनी बहन के घर में आए बहन भी भोजन खिला के भाई माथे तिलक लगाए उन दोनों को आप कडर न भैया कभी सताए और नहीं कुछ मांगे आपकी बहना इतना चाहे अपनी बहन को यम भाई ये वर दे जाते हैं आओ भाई दूज के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये त्योहार इसे बनाता सब संसार भाई बहन का ये त्योहार इसे बनाता सब संसार यम भाई अपनी अमुनों बहना से तब बतलाई इस दिन जो भी भाई बहन ये मुनान दिया में नहाएं भाई बहन को मेरा प्रगोप कभी न सताएगा मेरा आशरवाध भी दोनों को मिल जाएगा प्रतिवर्ष वो बहन को आने कादे के विश्वाद कई तरह के देउपहार वो पहुचे अपने निवास जस दिन यम अपनी प्यारी पहना के घर आएं कार्दिक मास के ध्लतियात थी भक्तों वो कहाएं भाई दूझ का इसी लिए परव मनाते हैं सब परव मनाते हैं आओ भाई दूझ के तुमको कथा सुनाते हैं भाई दूझ के त्योहार इसी मनाता सब संसार भाई दूझ के त्योहार इसी मनाता सब संसार सबसे विवाहिता बहना के घर भाई जाते हैं बहन के खातिर तब भाई उपहार भिलाते हैं बहन भी अपने भाई को भोजन करवाती हैं भोजन करवा कर माथे पर टीका लगाती हैं टीका लगा कर भाई को वो भोला देती हैं उसकी लंबी आयों के लिए काम न करती हैं सदा सुखी रहे भाई मेरा देती है आशिरवाद दुख न आये जीवन में हो सुख की सदा बरसा बहन की रक्षा के लिए कसम उठाते हैं भाई कसम उठाते हैं आओ भाई दुझ की तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसाद भाई बहन का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसाद एक सथार भाई दुझ की आज बताते हैं श्री कृष्ण से जुड़ी कथा वो तुम्हे सुनाते हैं राक्ष सुनर कार्सुर को मारने के बाद जब मोहन अपनी बहन सुबत्रा के घर आये थे एक दिन फूलों की माला से सुबत्रा ने किया था स्वागत श्री कृष्ण के माथे पर उसने लगाया तिलत तब से भाई दूझ कई पर्व मनाया जाता इस दिन भाई अपनी बहन के घर पर है जाता बात ये हमको कुछ पौराणिक तथे बताते हैं हाँ तथे बताते हैं आओ भाई दूझ के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसाद भाई बहन का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसाद बीपबली के दो दिन की बाद ये पर्व है आता भाई दूझ को यमधितिया भी भक तो कहा जाता इस दिन प्राता अठ कर जल्टी करते हैं असना उसके बाद विश्णु गनेश जिका करते हैं ध्यान भाई दूझ पूझा के लिए खिर थाली सजाए जाती रोली मोली फूल सपारी मिठाए रखे जाती चावल के मिश्रण से भक तो चोक सजाया जाता चावल के इस चोक पे फिर भाई बिठाया जाता शुब महूरत में बेहन से खिलक कराते हैं भाई खिलक कराते हैं आओ भाई दूझे के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बेहनी का ये क्यों हाज जिसे मनाता सब संसार भाई बेहनी का ये क्यों हाज जिसे मनाता सब संसार तिलक लगा कर बेहना भाई को है मिठाई खिलाती पान पूल और चने पता से देती है गोला सुपारी इसके बाद में प्यार भाई की बेहना आरती करती बेहना को पुतार की भाई से सोगात हैं मिलती इस दिन यम पूझा से अताल मित्यू नहीं होती भाई बेहन को यम राज की खिरपा है मिलती हिंदु धर्म का सब से ही पावन है ये त्योहार इस त्योहार से भाई बेहन में बड़ता है मनोहा हसी खुशी से इस त्योहार को सारे मनाते हैं हाँ सारे मनाते हैं आओ भाई दूझ के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बेहन कई त्योहार इसे बनाता सब संसार भाई दूझ का पावन त्योहार भाई बेहन की अमर प्रेम की निशानी है आज के दिन प्रतेक बहना अपने भाई के सुखत जीवन और दिरगायू होने के लिए यमरात से प्रातना करती है साथ ही साथ शद्धा एवं भाव से यह पर्व करने पर भाई की अकाल मृत्यू भी टल जाती है पहली कहानी है यम और यमी की और दूसरी कहानी बेहन द्वारा भाई की जान बचाने की है तो आईए आपको दो-दो कहानियों से अवगत कराते हैं बोलिए सूर्य पुत्र यम की जाई बेहन का प्यान भैया दूज त्यों हान ये भैया दूज का पर्व महान बहन भाई की रक्षा के लिए मांगती है वरदान ये भैया दूज का पर्व महान ये भैया दूज का पर्व महान सूरे की राज दुलारे छाय की आँखो के तारे यम और यम ना दोनों भाई बेहन थे प्यारे यम और यम ना दोनों भाई बेहन थे प्यारे भैया दूज का दिन आया यम ना ने यम को बुलाया मेरे घर आओ भैया निमंत्रन है भिजवाया नम सोचे मुझे कोई न बुलाता मैं हरता हूँ प्राण यम सोचे मुझे कोई न बुलाता मैं हरता हूँ प्राण ये भैया दूज का पर्व महान ये भैया दूजी का पर्व महाल जब यमना का निमंत्रन आया तो यमराज मन में सोचने लगे कि डर के मारे मुझे कोई निमंत्रन ही नहीं देता क्योंकि मैं जीवों का प्राण हरन करके उन्हें नर्क में डाल देता हूँ पहली बार बहना निमंत्रन भेजी है वो भी भैया दूज के अवसर पे तो जाना ही पड़ेगा इस प्रकार अपनी बहना के पास जाने से पहले यमराज नर्क के सभी प्राणियों को आतात कर देते हैं और बहन यमना के पास आते हैं तो भक्त जनों आगे देखिए इस कथा में क्या क्या होता है ये भैया दूज को पैब महार घर में भाई को पाई यमुना जी खुश हो आई भाई को टी का लगा के मधुर बेंजन है बनाए आज के दिन जो बहना भाई को टी का लगाए कभी ना नरक में जाए आपका भेना सताए कभी ना नरक में जाए आपका भेना सताए आपकी क्रिपास अंत समय में करे स्वर्ग प्रस्थान ये भाईया दूज का पर्व महान यमुना के आदर सत्कार से खुश होकर यमुना से कहा हे बहन आज में तुम्हारी सेवा से रसन हुआ तुमको जो वर्दान मांगना है वो मुझसे मांग लो तब बहना यमुना से दो वर्दान मांगती है कि भेया दूज का व्रत करके जो भी बहन अपने भाई को टीका लगाए वो कभी नर्क में न जाए और आपका भैना सताए यम्राज बहना के वर्दान मांगने पर बोले हे बहना जो भी भैया दूज का पावन ब्रत करेगा उसका भाई स्वर्ग जाएगा उसके भाई की अकाल मृत्यू नहीं होगी इतना ही नहीं इस से ओहार के फर से बहन अपने भाई को मौज के मुझ से खीच कर लाएगी और नव जीवन प्रदान करेगी यम्राज के वर्दान से एक बहन अपने भाई को किस तरह काल से बचाती है आए सुनते हैं एक थी बुढ़िया माता उसके थे सात बेटी एक सुन्दर बेटी थी रहती थी सज सवर के एक सुन्दर बेती थी रहती थी सजर सबर के सातो भाईयों के बीच में बहना खुश हाल रहती शादी हो गई बहना की अपने ससुराल रहती सातो भाईयों के बहना थी बड़ी बुधी मान ये भाईयों के बहना थी बड़ी बुधी मान ये भाईया दूज का पर्व महान बेटी की शादी के बाद बुधीया जब लड़कों की शादी करने लगी तो शादी के मंडफ में ही एक नाग आकर लड़के को काट कर मार देता है बुधीया के शे लड़कों को साप पहले ही मार चुका था केवल सात्वा ही बचा था वो भाईया दूज के पर्व पर अपनी बहन के ससुराल बहन से मिलने जाता है तो वही साप रास्ते में आकर कहता है कि आज मैं तुम्हें डस लूँगा और तू मर जाएगा लड़का साप से कहता है कि जब आज मैं अपनी बहन से ठीका लगा लूँगा तब तुम्हारे पास आऊंगा तु मुझे काट लेना साप कहता है तेरे बाद पर कैसे विश्वास करूं तब लड़का बोला तू मेरे साथ मेरे जोले में चल तिलक लगाने के बाद मुझे काट लेना लड़के की बाद मान कर साप जोले में बैठ कर लड़के के साथ चल देता है अब आगे क्या होता है आईए जानते हैं ये बैर आद मुझे का पर्व महार बेहन घर भाई आया बेहन को गले लगाया बोली बेहना जोले में तू मेरे लिए क्या लाया भाई बोला बेहना से तेरे लिए कुछ नहीं लाया बेहन का छोटा बेटा जोले में हाथ लगाया बेहन का छोटा बेटा जोले में हाथ लगाया साप बन गया हार हीर का स्रिपा की भगवान ये भाईया दूज का पर्व महान अगले ही दिन भाई घर जाने की तयारी करने लगा तो बहन ने उसे रास्ते में खाने के लिए जोले में लड्डू रख दिये खाई जोला लेकर चला गया तो बहना जब आटा पीशने वाली चक्की के पास गई तो देखी की उसमें साप पीश गया है लड्डू वाला चना भी उसी चक्की में ही पीशी थी साप को देखकर सोची की लड्डू तो जहर से भरा पड़ा होगा मेरा भाई कहीं खा कर मर न जाए ऐसा सोच कर वह घर से तेजी से दोड़ी और रास्ते में पूशते पूशते भाई के पास पहुची जो ठक कर एक पेड़ के नीचे सोया हुआ था आगे बहना क्या करती है आईए सुनते हैं भाई के पास में आए बहना भाई को जगाई चीन के जोला पैकी बहना भाई को बचाई जहर से भरा था लट्डू बहन ये बात बताई कहीं तू खाना जाए इसलिए दोड़ के आए कहीं तू खाना जाए इसलिए दोड़ के आए लट्डू फेक के बहना बचाई अपने भाई की जान ये भाई के साथ बहन चलती है तो रास्ते में बहन को प्यास लगती है बहन भाई को बैठा कर तलाब के तरफ जाती है तो वहां साथ पत्थर देखती है जिसमें छे गड़े हुए थे एक बिना गड़े हुए था जिसे देखकर बहन पास में खड़ी एक बुढिया से पत्थर के बारे में पूछी तो बुढिया बोली कि एक बुढिया के छे बेटे शादी के मंड़ में साप द्वारा मारे गए ये छे पत्थर उसी के हैं सात्वा बचा है वो शादी के मंड़ में मारा जाएगा तो सात्वा भी गड़ा हुआ मिलेगा बेहन बुढिया की बात समझ गई और सात्वे भाई को बचाने का उपाय पूछी तो बुढिया बोली कि उसकी बेहन ही उसे बचा सकती है बेहन भाई को कैसे बचाई आईए आगे सुनाती हूँ भाई जब दूल्हा बना तो बेहन भी संग में आई आके मंडप में बैठी संग था उसका भाई गूले को डसने के लिए नाग मंडप में आया नाग को पकडली बहना देख भाई हर साया पितार के अंदर रख नाग को बेहना बचाई जाओ ये भाईया दूजी का पर्व महान नाग को पितारी में बंद देखकर नागन आ गई और अपने पती को छोड़ने को बोलने लगे तब बेहना बोली कि अब तो मैं तेरे पती को तब ही छोड़ूँगी जब तुम मेरे छे भाईयों को जीवित करोगी बेहना के जित के आगे नागन जुख जाती है और छे भाईयों को जीवित करती है और नागन अपनी पती के साथ चली जाती है बुढ़िया अपने सातों बेटे बहु और अपनी बेटी को देखकर बहुत खुश हो जाती है बुढ़िया के आखों की रोशनी वापस आ जाती है इसकी बाद बेहना क्या करती है सुनते है बेहन ससुराल चली है, होके खुश हाल चली है लक्ष में भी बेहना के संग, उसके ससुराल चली है बुढिया बोली बेटी से, बेटी मेरी बात मानो लक्ष में तेरे साथ जा रही, लक्ष में जी को पहचानो लक्ष में तेरे साथ जा रही, लक्ष में जी को पहचानो नई हर और ससुराल की बेटी पूरा करे अर्मान ये भाईया जूज का पर्व महान जब बुढिया की बेटी ससुराल चली तो बुढिया के घर की लक्ष में भी उसके साथ चल दी तो बुढिया बोली, बेटी लक्ष मी भी तेरे साथ जा रही है इन्हे तु नई हर और ससुराल दोनों में आधी-आधी बाण दे बेटी ने वैसा ही किया लक्ष मी मा से बोली, मा अपना आधा ध्यान मेरे नई हर पे आधा ससुराल में दो लक्ष्मी मा लड़की की बात मान गई ये भाई बहन के प्रती बहन की त्याग का पावन पर्व है भाईया दूज कथा यही समाप्त गूती है तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे लागे दूल हासा तू दिलदार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे लागे दूल हासा तू दिलदार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे मस्तक पर मल्यागिर चंदन के सर तिलक लगाया मस्तक पर मल्यागिर चंदन के सर तिलक लगाया मुर्म कुटकानों में कुंदले तर खूब बरसाया यू महकता रहे दर बार सामरे यू महकता रहे दर बार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे लागे दूल हासा तू दिलदार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे बागों से कलिया चुन चुन कर सुन्दर हार बनाया रहे सलामत हाथ सदा वो जिसने तुझे सजाया सजाता रहे वो हर बार सामरे सजाता रहे वो हर बार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे लागे दूलहासा तू दिलदार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे बोल सामरे बोल तुझे मैं कौन सा भजन सुनाओं बोल सामरे बोल तुझे मैं कौन सा भजन सुनाओं ऐसा कोई राग बता दे तू नाचे मैं गाओं मुझे मिलता रहे तेरा प्यार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे लागे दूल हासा तू दिलदार सामरे तेरा किस ने किया श्रिंगार सामरे इसमें आइ ता बेता आए तू आए जाए तू जाए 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 सावली सूरत पे मोहन दिल दिवाना हो गया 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 सावली सुनरत पे मोहन दिल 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 समय तेरे नैन तिर छे दूसरा का जल लगा तीसरा तीसरा नजरे मिलाना दिल दिवाना हो गया सामिली सुरत पिमोगत दिल दिवाना हो गया एक तो तेरे होट पतले दूसरा लाली लगी तीसरा तेरे होट पतले दूसरा लाली लगी तीसरा तेरा मुष्कुराना दिल दिवाना हो गया सामिली सुरत पिमोगत दिल दिवाना हो गया एक तो पिमोगत दिल दिवाना हो गया तेरे हाथ को मल दूसरा मेहदी लगी तीसरा तीसरा मुष्कुराना दिल दिवाना हो गया सामिली सुरत पिमोगत दिल दिवाना हो गया एक तो पिमोगत दिल दिवाना हो गया तेरे पाव नाजुक दूसरा पायल बन्धी तीसरा घुंगरू बजाना दिल दिवाना हो गया सामली सुरत पिमोहन दिल दिवाना हो गया एक तो तेरे भोग छपन दूसरा माखंधरा तीसरा खिच्डे का खाना दिल दिवाना हो गया सामली सुरत पिमोहन दिल दिवाना हो गया एक तो पिमोहन दिल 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 तेरे साथ राधा दूसरा रुक मन खड़ी तीसरा मेरा काना दिल दिवाना हो गई साथ री सूरत रुक मन दिल दिवाना हो गई एक तो तुम देवता हो दूसरा पी तम मेरे तीसरा सपनों में आना दिल दिवाना हो गईा साथ री सूरत रुक मन दिल दिवाना हो गईा साथ री सूरत रुक मन दिल दिवाना हो गईा कयाossen दिल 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 दी तो ग्रास हो गईा तुम्हें देखके जाना मोहन इश्क पे जोर नहीं इश्क पे जोर नहीं दिल हो बैठा दिवाना इश्क पे जोर नहीं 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 पे जोर नहीं तुम हो जिधर हम दोड़े चले आते हैं नीद वींद चैन वैन छोड़े चले आते हैं तुम हो जिधर हम दोड़े चले आते हैं बस तुमको पाना मोहन दोसरा ठोर नहीं इश्क पे जोर नहीं इश्क पे जोर नहीं एक पल दूर तुमसे रहना कठन हैं शब्दों में हाले दिल कहना कठन हैं एक पल दूर तुमसे रहना कठन हैं अब हमने भी माना मोहन तुम बिन भोर नहीं इश्क पे जोर नहीं इश्क पे जोर नहीं इश्क पे जोर नहीं इश्क पे जोर चपने जोर नहीं हमको मोहन प्यारे जीने की राह दो चाहत कमल की यही प्रेम की चाह दो हमको मोहन प्यारे जीने की राह दो चाहत कमल की यही प्रेम की चाह दो चाहे जले जमाना मोहन करें हम गोर नहीं करें हम गोर नहीं इश्क पे जोर नहीं दिल हो बैठा दिवाना इश्क पे जोर नहीं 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 पे जोर नहीं गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है सोने की होती तो क्या करते तुम मोहन सोने की होती तो क्या करते तुम मोहन सोने की होती तो क्या करते तुम मोहन जब वास की होकर भी दुनिया को न चाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है तुम गोरे होते तो क्या कर जाते मोहन तुम गोरे होते तो क्या कर जाते मोहन जब काले रंग पर ही दुनिया मर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है दुख दर्दों को सहना बंसी ने सिखाया है दुख दर्दों को सहना बंसी ने सिखाया है इसके छेद है सीने में फिर भी मुस्काती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है मुस्कान तेरी मोहन कायल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है गन शाम तेरी बंसी आगल कर जाती है अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दाव् अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम कौन कहते है भगवान आते नहीं कौन कहते है भगवान आते नहीं तुम मेरा के जैसे बुलाते नहीं तुम मेरा के जैसे बुलाते नहीं अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम राम नाराय रम जान की वल्लभम कौन कहते है भगवान खाते नहीं कौन कहते है भगवान खाते नहीं कौन कहते है भगवान खाते नहीं अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम राम नाराय रम जान की वल्लभम कौन कहते है भगवान सोते नहीं कौन कहते है भगवान सोते नहीं माय शोदा की जैसे सुलाते नहीं अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम राम नाराय रम जान की वल्लभम कौन कहते है भगवान नाचते नहीं कौन कहते है भगवान नाचते नहीं गोपियों की तरह हम नचते नहीं अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम राम नाराय रम जान की वल्लभम क्रिष्ण गोविंद गोपाल गाते चलो क्रिष्ण गोविंद गोपाल गाते चलो क्रिष्ण गोविंद गोपाल गाते चलो अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम राम नाराय रम जान की वल्लभम अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म अच्चुतं केशवं क्रिष्ण दामो दर्म राम नाराय रम जान की वल्लभम अच्चुतं की वल्लभम हरे क्रिष्ण खरे क्रिष्ण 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 खरे हरे Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare Hare हर जगा तो ही तू, हर जगा तो ही तू, मैं जिदर देख था हूँ, उदर तू ही तू मेरे बाके बिहारी सवरिया, मेरे बाके बिहारी सवरिया तेरा जल्वा कहां पर नहीं है मेरे बागे बिहारी सावरिया तेरा जल्वा कहां पर नहीं है आँखवालों ने तुमको है देखा कानवालों ने तुमको सुना है तेरा दर्शन उसी को हुआ है जिसकी आँखों पे परदा नहीं है मेरे बागे बिहारी सावरिया तेरा जल्वा कहां पर नहीं है नहीं है तेरा जल्वा कहां पर नहीं है लोग पीते हैं पीपी के गिरते हम भी पीते हैं गिरते नहीं है हम भी पीते हैं गिरते नहीं है हम तो पीते हैं सतसन का प्याला यह अंगूरी पानी नहीं है मेरे बागे बिहारी सावरिया तेरा जल्वा कहां पर नहीं है नहीं है तेरा जल्वा कहां पर नहीं है यह नशा जल्वा कहां पर नहीं है चड़ जाए उतरता नहीं है लोग जीते हैं दुनिया के डर से हमें दुनिया का कोई डर नहीं है मेरे बागे बिहारी सावरिया तेरा जल्वा कहां पर नहीं है नहीं है तेरा जल्वा कहां पर नहीं है तेरा जल्वा कहां पर नहीं है हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गई बन्शी वाले के हम हाथ उठा कर कहते हैं हमें भागया है मुरली वाला हमें भागया है मुरली वाला कान हागो कुल कावो गौला ये साथ हमारे रहते हैं हम हो गए बंशी वाले के हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बन्शी वाले के कोई कहता है अब कहता रहे मेरा दिल तो बस इतना कहे हम लोग नहीं अब जचते हैं हम हो गए बन्शी वाले के हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बन्शी वाले के हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बन्शी वाले के मैंने सौप दिया उसको जीवन मैंने सौप दिया उसको जीवन मेरा सब कुछ है अब मन मोहन ये दिल में हमारे बसते हैं हम हो गए बन्शी वाले के हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बन्शी वाले के अब हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बन्शी वाले के रादी शाप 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 आलीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को सखीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को लागे व्रिंदा वननी को आलीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को सखीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को सखीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को घर घर तुलसी था कुर सेवा घर घर तुलसी था कुर सेवा दर्शन गोविंद जी को आलीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को सखीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को निर्मल नीर बहत जमुना को निर्मल नीर बहत जमुना को भोजन दूध दही को आलीरी मोहे लागे व्रिंदा वननी को राधे शाम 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 राधे शाम राधे शाम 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 राधे शाम राधे शाम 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 राधे शाम